Hello my dear student, स्वागत है आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। अगर आप इस वीडियो को पहली बार देख रहे हो तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो बच्चों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे RD SHARMA की Exercise 13.4 Quadrilaterals। Exercise 13.4 के ऑलरेडी हम चार क्वेश्चन सॉल्व कर चुके हैं, वन टू फोर। आज हम बात करेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव और सिक्स की। तो चलिए बच्चों, इस वीडियो की शुरुआत करते हैं, क्योंकि यहाँ पर होगी सिर्फ और सिर्फ मुद्दे की बात। तो बच्चों, सबसे पहले हम बात करते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव की। In triangle ABC, E and F are the midpoints of AC and AB respectively. The altitude AP to BC intersects FE at Q. Prove that AQ is equal to QP. अब बच्चों समझ लेते हैं इस क्वेश्चन का मतलब क्या है। देखिए, एक ट्रायंगल आपको गिवन है ABC। तो बच्चों ये आपका ट्रायंगल है ABC। इसके बाद बोला गया है E and F are the midpoints of AC and AB. AC का मिड पॉइंट है E, AB का मिड पॉइंट है F। Okay, आप यहाँ पर देख सकते हैं AB का मिड पॉइंट है F और AC का मिड पॉइंट है E। इसके बाद क्या बोला गया है, the altitude AP to BC, यानी कि आपकी एक ऑल्टीट्यूड है AP जो कि BC पर लाई करती है। ऑल्टीट्यूड का क्या मतलब होता है, एक ऐसी लाइन जो एक वर्टेक्स से जनरेट होकर एक दूसरी लाइन पर जाकर इंटरसेक्ट करती है और यहाँ पर ये बनाती है 90 डिग्री का एंगल। साथ में आपको ये भी बोला गया है द ऑल्टीट्यूड AP, जो आपकी ऑल्टीट्यूड है AP, ये इंटरसेक्ट करती है FE line को, ओके, एट Q, यानी कि FE जो आपका ये मिड पॉइंट्स है, इन दोनों को अगर हम ज्वाइन कर दें तो आपकी एक लाइन बन जाती है। ओके, यहाँ पर ये इंटरसेक्ट करता है, इस पॉइंट को हमने नाम दे दिया Q। आपको प्रूव करना है कि AQ जो है वो आपका बराबर है QP के, यानी कि जो आपका ये AQ है वो बराबर है QP के, ये आपको प्रूव करना है। तो चलिए बच्चों अब इसको सॉल्व कर लेते हैं। सॉल्व करने के लिए आपको एक कंसेप्ट मालूम होना चाहिए मिड पॉइंट थ्योरम का, जिसको मैंने आपको कई बार समझाया है। ओके, तो चलिए देखते हैं किस तरीके से आप इसको सॉल्व करोगे। सबसे पहले आप बड़ा वाला ट्रायंगल लोगे ए बी सी। ओके, यहाँ पर आपको मिड पॉइंट थ्योरम अप्लाई करनी है और देखना है किस तरीके से वो आपकी मदद करेगी इस क्वेश्चन को सॉल्व करने में। ठीक है, इन ट्रायंगल ए बी सी, अगर यहाँ पर इस ट्रायंगल के अंदर आप मिड पॉइंट थ्योरम को अप्लाई करते हैं तो आपके पास कंक्लूजन क्या निकल के आएगा, आपके पास निकल के आएगा, तो सबसे पहले आप लिख लो कि F and E, F and E are the mid points.
तो बच्चों किसी भी ट्रायंगल में जब आपके दो मिड पॉइंट है तो आप सिंपली यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं मिड पॉइंट थ्योरम। तो इससे आप कंक्लूड कर सकते हैं कि जो आपका एफ ई लाइन है वो पैरेलल होगा बी सी के। और सेकेंड पॉइंट क्या होता है कि आपका एफ ई जो है वो इक्वल होगा हाफ ऑफ बी सी के, यानी कि जो बी सी है वो आपका बेसिकली डबल है एफ ई का। अगर हम मान लें कि एफ ई आपका 2 सेंटीमीटर का है तो बी सी आपका 4 सेंटीमीटर का होगा। अगर एफ ई आपका 5 सेंटीमीटर का है तो बी सी आपका 10 सेंटीमीटर का होगा। ठीक है, तो चलिए इन दोनों पॉइंट को आप यहाँ पर मेंशन कर दीजिए। F E is parallel to B C, ठीक है, ये आपका पहला पॉइंट है। दूसरा पॉइंट क्या होता है, जो आपका एफ ई है वो बराबर होता है हाफ ऑफ बी सी। मेरी बात आ गई समझ में? ठीक है, तो ये आपके दो मेजर पॉइंट होते हैं मिड पॉइंट थ्योरम के किसी भी ट्रायंगल के अंदर। तो बच्चों जिस तरीके से आपने ट्रायंगल एबीसी में मिड पॉइंट थ्योरम को अप्लाई किया है उसी तरीके से आपको ट्रायंगल एबीपी लेना है। आप यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए इसी मिड पॉइंट थ्योरम को आपको यूज करना है। किस तरीके से यूज करोगे, in triangle ABP, okay, in triangle ABP. तो अब देखिए ये आपका ट्रायंगल है ए बी पी। यहाँ पर किस तरीके से यूज करोगे, आपको मालूम है कि आपका एफ पॉइंट जो है वो ए बी का मिड पॉइंट है, ओके, तो क्यू आपका मिड पॉइंट हो जाएगा ए पी का with the help of converse of the mid point theorem. तो बच्चों आप यहाँ पर क्या लिखेंगे, आप जानते हैं कि जो एफ ई लाइन है वो पैरेलल है बी सी के, ओके, तो इसी तरीके से एफ क्यू लाइन भी आपकी पैरेलल हो जाएगी बी पी के, ओके, मेरी बात आ रही समझ में। जब दोनों लाइन आपस में पैरेलल है तो उसका स्मॉल पार्ट भी पैरेलल होगा, यानी एफ क्यू पैरेलल होगा बी पी के। ठीक है, इसी बात को हम यहाँ पर लिख देते हैं कि एफ इज दी क्यों हो जाएगी, आप यहाँ पर लिख सकते हैं since F E is parallel to B C. ठीक है, इसी बात को मैंने आपको यहाँ पर समझा दिया है क्योंकि आपका एफ ई जो है वो पैरेलल था बी सी के, इसलिए हमने यहाँ पर बोल दिया कि F Q is also parallel to B P. तो बच्चों अब आप क्या लिख सकते हैं, मेरी बात को ध्यान से समझना। जो आपका क्यू पॉइंट है ये भी आपका मिड पॉइंट हो जाएगा ए पी लाइन का। क्यों हो जाएगा, with the help of converse of the mid point theorem. अब converse of the mid point theorem क्या कहती है, if a line is drawn through the mid point of one side of a triangle and parallel to the other side, it bisects the third side. इसका सिंपल सा मतलब है कि जब आप यहाँ पर बोल रहे थे कि एफ ई जो है वो पैरेलल है BC के, और F और E आपका ऑलरेडी मिड पॉइंट था। अगर यही लाइन किसी थर्ड लाइन को भी कट करती है तो ये बाइसेक्ट करेगी उस लाइन को। मेरी बात आ गई समझ में? यानी कि Q जो है वो आपका मिड पॉइंट हो जाएगा AP का। ओके, तो आप यहाँ पर लिख सकते हैं therefore AQ is equal to QP। Okay, और यही आपको प्रूव करना था। ओके, तो आप यहाँ पर लिख देंगे by converse of, by converse of mid point theorem. Okay, आपने देखा कितना आसान था। सिंपली आपको मालूम होना चाहिए कि मिड पॉइंट थ्योरम क्या होती है। ओके, उससे आप क्या कंक्लूड कर सकते हैं और उसकी हेल्प से आप और भी चीज़ें कैसे फाइंड कर सकते हैं। तो चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की। तो बच्चों ये है आपका question number six. In a triangle ABC, BM and CN are perpendiculars from B and C respectively on any line passing through A. If L is the midpoint of BC, prove that ML is equal to NL. तो चलिए बच्चों अब समझ लेते हैं इस क्वेश्चन का मतलब क्या है। देखिए एक ट्रायंगल है आपके पास ABC, ये रहा आपका ट्रायंगल ABC। इसके बाद बोला गया है BM and CN are perpendiculars from B and C respectively on any line passing through A. तो आपके पास दो परपेंडिकुलर हैं, एक जाती है आपके B पॉइंट से और दूसरी जाती है C पॉइंट से। ठीक है, देखिए B पॉइंट से आपकी जाती है वो बनाती है आपकी BM, ठीक है, और C पॉइंट से जो जाती है वो बनाती है आपकी CN। ओके, तो BM और CN आपकी दो परपेंडिकुलर हो गई फ्रॉम B एंड C। अब देखिए ये जो दो आपकी परपेंडिकुलर लाइंस हैं BM और CN, ये कहाँ पर जाकर लाई करती हैं? On any line passing through A, यानी कि एक लाइन आपकी A से पास होती है, ठीक है, ये आपकी लाइन है। ओके, तो ये जो लाइन है इस पर ये दोनों की दोनों परपेंडिकुलर लाई करती हैं। मेरी बात आ गई समझ में? इसके बाद बोला गया है if L is the mid point of BC, यानी कि L आपका यहाँ पर एक मिड पॉइंट है BC लाइन पर, prove that ML is equal to NL। अब देखिए यहाँ पर दोनों में L कॉमन है, तो इसका सिंपल सा मतलब है L आपका यही पॉइंट होगा जहां पर आपका ये जो लाइन है A लाइन है ये आपकी इंटरसेक्ट करती है, या फिर कहें हम कि ये बाइसेक्ट करती है। ठीक है, क्योंकि यहां पर बोला गया है if L is the mid point of BC, okay, तो यही आपका मिड पॉइंट होगा। मेरी बात आ गई समझ में? और यही आपको प्रूव करना है कि जो ML है ये आपका बराबर है N L के। तो चलिए बच्चों अब बात कर लेते हैं इसके सॉल्यूशन की। सॉल्व करने से पहले आप इस फिगर को थोड़ा ध्यान से देखें, क्योंकि ध्यान से देखने से, ऑब्जर्व करने से मैथ्स में आपकी काफ़ी सारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती हैं। तो देखिए ये जो ट्रायंगल है और ये वाला ट्रायंगल है, क्या आपको दोनों सेम दिखाई दे रहे हैं? मुझे तो दिखाई दे रहे हैं सेम, ठीक है, आपको दिखाई नहीं दे रहे हैं लेकिन अभी दिख जाएंगे, ठीक है। किस तरीके से? अब देखिए ये एंगल इस एंगल के बराबर है या नहीं है, क्वेश्चन में ऑलरेडी गिवन है। कैसे हैं? परपेंडिकुलर हैं, यानी कि 90 डिग्री हैं। ओके, इसके बाद एल आपका मिड पॉइंट है, तो सिंपल सी बात है ये साइड इस साइड के बराबर होगी। मेरी बात आ गई समझ में? इसके बाद देखिए ये एंगल इस एंगल के बराबर होगा कि नहीं होगा, वर्टिकली अपोजिट एंगल। तो देखिए एंगल एंगल सम, तो यहां पर आपका double A S rule apply होगा। मेरी बात आ गई समझ में? तो चलिए इसको सॉल्व कर लेते हैं। आपको दो ट्रायंगल लेने हैं, कौन कौन से, जल्दी जल्दी से बोलते जाइए। In triangle B L M, okay, B L M और दूसरा कौन सा होगा बच्चों, triangle C L N, okay, in triangle C L N. तो सबसे पहले आप क्या लिखेंगे, जो एंगल्स आपके परपेंडिकुलर हैं, ओके, कौन कौन से हैं, angle B M L is equal to angle C N L, okay, ये दोनों कैसे हैं बेटा, 90 डिग्री के हैं। मेरी बात आ गई समझ में? ओके, ये आपको गिवन है, okay, this is given to you. इसके बाद बच्चों मैंने क्या बताया था, B L is equal to आप क्या लिखोगे, सी एल। क्यों? क्योंकि एल आपका मिड पॉइंट है। ओके, ये भी आपको क्वेश्चन में गिवन है, if L is the mid point of B C, ये भी आपको क्वेश्चन में गिवन है। ओके, ये भी आपको गिवन है। ओके, क्या गिवन है आप लिख देंगे यहाँ पर, L is the mid point of B C. Okay, third point क्या होगा आपका, ये एंगल इस एंगल के बराबर होगा, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स, है ना, दोनों कैसे हैं, वर्टिकली अपोजिट एंगल्स। तो आप यहां पर लिखेंगे angle M L B is equal to angle N L C. Okay, कैसे हैं, वर्टिकली अपोजिट एंगल। मैं यहां पर शॉर्ट में लिख रहा हूं V dot O dot A, आप पूरा लिखना एग्जाम में। ओके, तो बच्चों ये आपका एंगल हो गया, ये आपकी साइड हो गई और ये आपका एंगल हो गया। ओके, तो आपको यहाँ पर देखना है ट्रायंगल के अंदर। ओके, आपको इस तरीके से फॉलो नहीं करना है कि आपका ए एस ए रूल हो गया या इस तरीके से नहीं, आपको ट्रायंगल के अंदर देखना है A A S. Okay, A A S, इस तरीके से आपको ये फॉलो करना है। ठीक है, तो दोनों ट्रायंगल आपके कैसे हो गए बेटा, कॉन्ग्रेंट हो गए एक दूसरे के। ओके, तो आप क्या लिखेंगे, therefore triangle B L M is congruent to triangle CLN. Okay, तो बच्चों अब आपको प्रूव क्या करना था, ML is equal to NL. Okay, ये जो ML है ये NL के बराबर है। तो इस चीज को आप कैसे कर सकते हैं prove, with the help of CPCT। Okay बच्चों, इसके बाद आपसे पूछा था कि ML is equal to NL आपको प्रूव करना है। तो देखिए जैसे ही आपके दोनों ट्रायंगल कॉन्ग्रुएंट प्रूव हो जाते हैं तो इसमें आपसे चाहे आप साइड पूछी हो चाहे एंगल पूछा हो, आप सीपीसीटी से सबको इक्वल कर सकते हो। सीपीसीटी का क्या मतलब होता है? Corresponding parts of congruent triangles, यानी कि दोनों ट्रायंगल्स के करस्पॉन्डिंग पार्ट्स। ओके, तो यहां पर आप लिख देंगे therefore ML is equal to NL। Okay, यही आपको प्रूव करना था। ओके, तो आप यहां पर लिख देंगे बाय सीपीसीटी, यानी कि corresponding parts of congruent triangles. तो चलिए बच्चों आज की वीडियो के लिए इतना ही, मिलते हैं नई वीडियो में नए क्वेश्चंस के साथ। So thank you so much for watching this video.